Welcome in Dream High Academy. Dream High Academy में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे यहाँ पे history of freedom movement in India, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज़ की, और ये सीरीज़ होगी 500 एमसीक्यूज़ मोर देन दैट, और आज उसका पहला पार्ट है यहाँ पे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, who was the viceroy of India when Quit India movement broke out. जब क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ तो उस वक्त इंडिया का जो यहाँ पे वाइसरॉय कौन था? जी हाँ, ऑप्शंस यहाँ पे है Lord Linlithgow, Lord Irwin, Lord Mountbatten, Lord Willingdon. तो यहाँ पे जो कंफ्यूजन होगा स्टूडेंट्स का, इन दो में ज़्यादा कंफ्यूजन होगा। यहाँ पे लॉर्ड विलिंगटन है और लॉर्ड लिनलिथगो है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए पार्ट, लॉर्ड लिनलिथगो। जी हाँ, लॉर्ड इरविन जो है वो 1926 से ऑनवर्ड्स थे लॉर्ड रीडिंग के बाद। क्वेश्चन सेकंड है, who founded the first women's university at Poona in 1916। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who founded the first women's university at Poona in 1916। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी पार्ट। जी हाँ, महर्षि कार्वे इसका जो सही आंसर है बी पार्ट इसका सही आंसर। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। Third question, Wardha scheme for basic education was proposed by Gandhi ji in. जो गांधी जी ने एक स्कीम जो है वो प्रपोज की थी, वो कब की थी प्रपोज? यह है यहाँ पे ऑप्शन है 1930, 1937, 1942 और 1945। तो इसका जो सही आंसर है वो है B part 1937। Who among the following is not associated with Raja Ram Mohan Roy? Raja Ram Mohan Roy के साथ क्या-क्या चीज़ें जो है वो एसोसिएट नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो लिटरेरी वर्क्स है वो उन्होंने लिखे थे संबद, संवत कमदूनी और उसके बाद है बंगदूत, मिरातुल अकबर, और जो उन्होंने नहीं लिखा था वो है युगांतर। जी हाँ, इसका जो सही आंसर है वो फोर्थ है, युगांतर इसका सही आंसर है, आंसर है। फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पे, who was proclaimed as Shahenshah Hindustan during the revolt of 1857। Very important question. जब रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ उस वक्त के जो लॉर्ड कैनिंग उस वक्त जो, जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, तो इंडिया के जो यहाँ पे जब 1857 का रिवोल्ट हुआ तो शाहशाह शहनशाह हिंदुस्तान किसे जो है यहाँ पे खिताब दिया गया था, तो यहाँ पे टाइटल दिया गया था उसे बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह सेकंड को। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे, द बुक, जी हाँ, Satya Prakash was written by A Dayanand Saraswati, B Raja Ram Mohan Roy और सी महात्मा गांधी और डी जो इसका आंसर है वो है गोखले। तो इसका जो सही आंसर है, जी हाँ, सी सिक्स्थ क्वेश्चन का जो सही आंसर है यहाँ पे है दयानंद सरस्वती। उन्होंने बुक लिखी थी सत्य प्रकाश, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ लेते हैं सेवंथ क्वेश्चन। जी हाँ, यहाँ पे आप अच्छी तरह से इस चीज़ को देख, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है सेवंथ, बाहिश Bahishkrit Hitakarini Sabha was founded by, इसका ऑप्शन है A part Mahatma Gandhi, B part है ज्योतिबा फूले, सी पार्ट है बी आर अंबेडकर और डी पार्ट है यहाँ पे रमाबाई पांडे। तो इसका इसका सही आंसर है B R Ambedkar. Question number eight यहाँ पे the first session of Indian National Congress was held at जी हाँ the first session of Indian National Congress was held at ये जो है वो पुणे में होने वाला था तो कुछ वजह से जो वहाँ पे ब्रोक हुआ था, जो है कॉलरा और जो है पहला सेशन इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1885 में बॉम्बे में हुआ था। Question number ninth who presided the session of Indian National Congress at Surat which witnessed the split in Congress जब पहली बार कांग्रेस में स्प्लिट हुआ, जी हाँ पहली बार जब कांग्रेस का स्प्लिट हुआ तो उस वक्त के जो वहाँ पे जो कह सकते हैं हम गवर्नर जनरल प्रेसिडेंट कौन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के तो यहाँ पे प्रेसिडेंट थे डी पार्ट इसका आंसर रास बिहारी घोष। जी हाँ नाइन्थ क्वेश्चन का जो आंसर है वो है रास बिहारी घोष। टेंथ क्वेश्चन यहाँ पे who among the following is popularly known as Punjab Kesari? Punjab Kesari किसे कहा जाता है? तो अनडाउटली पंजाब केसरी कहा जाता है। ए पार्ट इसका है यहाँ पे लाला लाजपत राय को कहा जाता है पंजाब केसरी। अलेवेंथ क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जी हाँ who surrendered the knighthood conferred on him in protest of Jallianwala Bagh massacre जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ तो जहाँ पे जब एक तो who surrendered the knighthood award तो किसने सरेंडर्ड किया था नाइटहुड अवार्ड जब प्रोटेस्ट हुआ था, या हम कह सकते हैं जब मैसेकर हुआ था जलियांवाला बाग तो पहला ऑप्शन है Motilal Nehru B Mahatma Gandhi C part C R Das और डी पार्ट रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसका जो सही आंसर है वो है रविंद्रनाथ टैगोर ने अपना जो है वो उन्हें जो अवार्ड दिया गया था वो उन्होंने सरेंडर किया था as a protest. Twelfth question who organised the Satyagraha Sabha whose members took a pledge to disobey the revolt Rowlatt Act जब रौलाट एक्ट जब यहाँ पास किया गया था तो किस रूलर ने यहाँ पे क्या किया जो है वो इसके खिलाफ एक तरह से प्लेज उठाई, सत्याग्रह सभा बनाई? तो यहाँ पे आंसर है इसका सीधे महात्मा गांधी ने इसके खिलाफ जो है आवाज़ उठाई। या कह सकते हैं हम एक सत्याग्रह सभा जो थे उस members took a pledge to disobey the Rowlatt Act act और ये प्लेज जो उठाई थी महात्मा गांधी ने। Question number thirteen who founded the Servants of India Society who founded the Servants of India Society इसका जो ऑप्शन है तिलक बी पार्ट है गोखले सी पार्ट है स्वामी विवेकानंदा डी पार्ट है जवाहरलाल नेहरू। इसका जो सही आंसर है वो है B part Gopal Krishna Gokhale. Fourteenth question जी हाँ fourteenth question who was the first woman president of Indian National Congress was the first woman president of Indian National Congress तो सीधे में यहाँ पे ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। विजय लक्ष्मी पंडित, अरुणा आसिफ, एनी बेसेंट, इंदिरा गांधी। तो हमेशा याद रख लीजिएगा, ये जो ऑप्शन इसका है, यहाँ पे आप आंसर जो है, आंसर है इसका सी पार्ट एनी बेसेंट। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, इन्होंने जो है वो 1916 और 1917 के आसपास जो है यहाँ पे इंडिया की जो पहली वुमेन प्रेसिडेंट बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस की इंडियन जो इंडियन जो एक्चुअल प्रेसिडेंट थी, इंडिया से जो बिलोंग करती थी, ये आयरिश लेडी थी, लेकिन इंडिया की जो पहली प्रेसिडेंट बनी थी वो थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वो थी सरोजनी सरोजनी नायडू। इसका जो आंसर था वो है एनी बेसेंट।
Muslim League was founded in formed in 1906 at Dhaka. जी हाँ, मुस्लिम लीग को ढाका में जो है वो फाउंड किया गया था। क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ लेते हैं, सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। Who was the first president of A I T U C? इसका आंसर जो है वो है पहला पार्ट है मोतीलाल नेहरू, बी पार्ट है मदन मोहन मालवीय, सी पार्ट है लाला लाजपत राय, डी पार्ट है इसका एम एन रॉय। तो इसका जो है सही आंसर है वो है सी पार्ट लाला लाजपत राय। आगे बढ़ लेते हैं। Who among the following 17th question, who among the following resigned from the Central Legislative Council to protest against the Rowlatt Act? Muhammad Ali Jinnah, उसके साथ साथ A part Muhammad Ali Jinnah, B part Sadr Sardar Patel, C part Asaf Ali, D part Motilal Nehru. और इसका सही आंसर जो है वो है, इसका जो सही आंसर है यहाँ पे हम देख लेंगे, जैसे इसका जो सही आंसर है वो है मोहम्मद अली जिन्ना, ए पार्ट जो है सेवनटीन्थ क्वेश्चन का। एटीन्थ क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, ताकि आगे जो हम वीडियोज़ हम इसके रिलेटेड बनाएंगे, एमसीक्यूज़ के रिलेटेड, चाहे वो जो है वो जियोग्राफी से रिलेटेड हो या इंडियन हिस्ट्री के रिलेटेड हो या बाकी जो भी नोट्स होंगे, तो आप यहाँ पे हम लोग अपलोड अपलोड करते हैं। चलिए eighteenth question, which Congress leader participated in the first meeting of All India Kisan Sabha? जो ऑल इंडिया किसान सभा हुई थी, एटीन्थ क्वेश्चन है इसका जो, तो पहले कौन से लीडर थे जिसने इसमें जो है first meeting of All India Kisan Sabha attend की थी या पार्टिसिपेट की थी? Mahatma Gandhi, A part, B part Jawaharlal Nehru, C part Rajendra Prasad और डी पार्ट है इसका सुभाष चंद्र बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है जवाहरलाल नेहरू। जी हाँ, B part is the right answer. आगे बढ़ लेते हैं। Comrade and Hamdard were two newspapers published by, जी हाँ, कॉमरेड एंड हमदर्द जो दो न्यूज़पेपर्स थे और ये किसने पब्लिश कौन करता था इनको? जी हाँ, मोहम्मद अली जिन्ना। इसका जो सही आंसर है वो है मोहम्मद अली जिन्ना। ट्वेंटियथ क्वेश्चन यहाँ पे, whom did Valentine Chirol described as the father of Indian unrest? जी हाँ, इंडियन अनरेस्ट का फादर किसको जो है वो वैलेंटाइन चिरोल ने दिया था, वैलेंटाइन चिरोल ने। तो इसका ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, दादाभाई नेहरू जी, सूर्या सेन और बाल गंगाधर तिलक। और इसका सही आंसर है डी पार्ट बाल गंगाधर तिलक। आगे बढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ट्वेंटी फर्स्ट, इक्कीसवां क्वेश्चन है, Rind mutiny was started in the year, जो म्यूटिनी हुई थी और ये कब स्टार्ट हुई थी? ट्वेंटी फर्स्ट का क्वेश्चन है, Rind mutiny mutiny. Twenty first question का जो आंसर है वो है सीधे में, यहाँ पे आपने ऑप्शन पढ़ा होगा 1942, जी हाँ 1944, और यहाँ पे ऑप्शन है 1945 और 1946। इसका जो सही आंसर है वो है 1946।
ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन है Forward Bloc was founded by जी हाँ फॉरवर्ड ब्लॉक किसने बनाई थी? एक पार्टी थी और ये तब हुआ जब इंडियन नेशनल कांग्रेस में सुभाष चंद्र बोस ने एक तरह से जो है वो अलग होने का फैसला किया और इसका जो सही आंसर है वो है Forward Bloc was founded by Subhash Chandra Bose. Twenty third who who founded the Azad Hind Fauj? Twenty ये क्वेश्चन है जी हाँ। Who founded the Azad Hind Fauj? तो इसका जो सही आंसर है वो है कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज जो है वो फाउंड की थी। Question number twenty fourth who founded the Communist Party in India who founded the Communist Party in India जो इसका जो सही आंसर है ट्वेंटी फोर्थ का वो है M N Roy. Twenty fifth का who was the first president of Congress Socialist Party जी हाँ कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जब बनी थी 1922 के बाद और ये जब जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद खिलाफत मूवमेंट और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च हो गए, उसके बाद जो है ये पार्टी बनी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी तो इसका जो है वो first president of Congress Socialist Party यहाँ पे कौन थे? तो ऑप्शन आपके पास है यहाँ पे ए पार्ट है मीनू मसानी, आचार्य नरेंद्र देव, जवाहरलाल नेहरू और एम ए अंसारी। तो इसका जो सही आंसर है वो है आचार्य नरेंद्र Narendra Dev. Twenty six question who was the founding president of Swaraj Party? जी हाँ स्वराज पार्टी के जो फाउंडिंग फाउंडिंग या प्रेसिडेंट थे वो थे C R Das. Twenty seventh question आगे बढ़ लेते हैं। Who among the following was not associated with the formation of Anushilan Samiti? जब अनुशीलन समिति बनी तो इसमें कौन कौन से यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं किया था? ट्वेंटी सेवन्थ का ये आंसर जो है वो है यहाँ पे मदन मोहन मालविया। मालविया जो है वो यहाँ पे इसमें पार्ट नहीं कर रहे थे, पार्टिसिपेशन नहीं किया था उन्होंने जब अनुशीलन समिति बनी। Who started the revolutionary magazine Vande Mataram? जो वंदे मातरम मैगजीन था और वो किसने स्टार्ट किया था? आपके पास जो आंसर्स है यहाँ पे आप देख सकते हो, ऑप्शंस भी आप देख सकते हो और इसका जो है वो है बी पार्ट भिकाजी कामा इसका सही आंसर है। और इसने क्या किया था? एक रिवोल्यूशनरी मैगजीन स्टार्ट किया था Vande Mataram. Vande Mataram was started by Bhikaji Cama. Twenty ninth question, जी हाँ ट्वेंटी नाइन्थ है, Ghadar Party was found in 1938। जी हाँ, गदर पार्टी जब बनी यहाँ पे इंडिया में और ये 1913 में बनी थी, ये कहाँ पे बनी थी? ताशकंद में, सिंगापुर में, सैन फ्रांसिस्को में या लंदन में? तो इसका जो सही आंसर है Ghadar Party was founded in 1938 San Francisco. जी हाँ, सैन फ्रांसिस्को इसका जो है वो सही आंसर है। तीसवा question, thirtieth question, which session of AICC passed the Quit India Resolution? जो क्विट इंडिया रेजोल्यूशन था वो कब पास हुआ था और किस सेशन में पास किया गया था? बॉम्बे सेशन, जी हाँ, Lahore session, Lucknow session या कलकत्ता सेशन। तो इसका जो सही आंसर है वो है बॉम्बे सेशन में एआईसीसी ने पास किया था quit India resolution. Thirty first question, जी हाँ इकतीसवां, Congress discontinued the civil disobedience movement as a result of, जी हाँ कांग्रेस ने जो है वो सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को डिसकंटिन्यू किया, डिसकंटिन्यू किया सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को। इसकी क्या खास वजह थी? तो इसमें जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट था Lucknow pact, Poona pact, Gandhi Irwin pact और कम्युनल अवार्ड। इसका जो आंसर है वो है गांधी इरविन पैक्ट। और ये जो सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट था वो नाइनटीन हंड्रेड थर्टीज़ में हुआ था और जब नाइनटीन हंड्रेड थर्टीज़ में वो थे इरविन जो थे उस वक्त यहाँ पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे। Who described A I T U C T U C as a strange as a strange as a strange conglomeration of nationalism और इसका जो यूटोपिज्म और एंड रिफॉर्मिज्म। तो इसको जो है वो A I U A I T U C को क्या किसने जो है वो स्ट्रेंज कॉन्ग्लोमरेशन का खिताब दिया था या यूटोपिया का या रिफॉर्मिज्म का? तो इसका जो है सही आंसर है एम एन रॉय ने, जो इसका डी पार्ट ही सही आंसर। आगे बढ़ लेते हैं thirty third question, the famous slogan no religion no caste and no god for mankind was declared by, जी हाँ नो रिलीजन नो कास्ट ये किसने जो है यहाँ पे दिया था? एक, एक तरह का जो यहाँ पे ऑफ स्लोगन था for mankind was declared by, यहाँ पे जो है वो सहोदरन अय्यप्पन, जी हाँ सहोदरन अय्यप्पन ने इसको एक तरह से स्लोगन दिया था no religion no caste no god. Thirty fourth question, the chief architect of the Prarthana Samaj in Maharashtra was, जो महाराष्ट्र में प्रार्थना सभा बनाया गया था तो इसका जो है चीफ आर्किटेक्ट कौन थे यहाँ पे? ए ऑप्शन है R G Bhandarkar, M G Ranade, Pandita Ramabai और जी डी पार्ट है अगरकर। तो इसका जो सही आंसर है वो है M G Ranade. Forty thirty fourth question का जो है वो सही आंसर है M G Ranade. Thirty fifth question, who was the leader of young Bengal movement of the late eighteen hundred twenties and thirties? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन यहाँ पे Henry Vivian Derozio. Henry Vivian Derozio जो है वो इसका सही आंसर है थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन का। थर्टी सिक्स का क्वेश्चन जो है वो thirty six, the science of theosophy is जो है वो the science of theosophy is ये ऑलकॉट साइंस मानी जाती है क्योंकि ये जो फाउंड किया था ये ऑलकॉट ने किया था। आगे बढ़ लेते हैं। Which of the following tasks was closest the heart of Sir Syed Ahmad Khan? Sir Syed Ahmad Khan के पास जो क्लोजेस्ट टास्क था वो कौन सा था? तो उनका जो है पूरी ज़िंदगी में वो प्रमोशन करना चाहते थे for promotion of modern education. Thirty ninth question, जी हाँ थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। Who played a prominent role in the enactment of age of consent of 1891? 1891 में जो एज ऑफ कॉन्सेंट थी उसमें प्रोमिनेंट रोल किसने प्ले किया? जी हाँ वो है Behramji M Malabari. तो इसका जो सही आंसर है वो है C part Behramji M Malabari. Thirty ninth question, the All India Harijan Sangh was founded in the year. जो ऑल इंडिया हरिजन संघ थी वो कब बनाई गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है 1932। Fortieth question, mouthpiece of, जी the mouthpiece of new और Young Bengal movement was a was a general called. और इस यंग बंगाल मूवमेंट का जो जनरल था उसका जो है वो जनरल का नाम क्या था? तो यहाँ पे आपके आप ऑप्शंस है न्यू बंगाल, बंगाल स्पेक्टेटर, जी हाँ न्यू बंगाल और बंगाल जो है स्पेक्टेटर है। तो इसका जो सही आंसर है वो है B part Bengal Spectator. Forty first question, Swami Vivekananda addressed the parliament of world religious at Chicago in the year. तो इसका जो सही आंसर है आपके पास ऑप्शन है 1893, सेकंड ऑप्शन है 1894, उसके बाद है नाइनटीन एटीन फिफ्टी सिक्स, 1867। तो इसका जो सही आंसर है ए बी से आप खुद पिक कर सकते हो। तो इसका जो सही आंसर है 1893 में। Who was the leader of the Chittagong armoury raid? जब चिटागोंग आर्मरी रेड हुआ था, आर्मरी, आर्मरी रेड हुआ था, तो इसके जो ऑप्शन है सूर्या सेन, कल्पना दत्त, बी के थापर, रोहिणी सरकार। तो इसको जो सही आंसर है वो है A part, Chittagong armoury raid का जो लीडर था वो था Surya Sen. Forty third question, the Muslim League adopts this slogan divide and quit in which session? Muslim League ने जो एक अडॉप्ट किया slogan divide and quit in which session? तो इसका जो सही आंसर है वो है Karachi session. C part is the right answer. Forty fourth question का जो आंसर है वो देख लेते हैं। Who was the pioneer of modern Indian journalism? जो मॉडर्न इंडियन जर्नलिज्म है उसका जो पॉइनियर है वो किसे खिताब दिया गया है? Raja Ram Mohan Roy A part, B part Dadabhai Naoroji, C part James Augustus Hicky, D part B G Bal Gangadhar Tilak. और इसका जो सही आंसर है वो है pioneer of modern Indian journalism is James Augustus Hicky. आगे बढ़ लेते हैं। Forty fifth question, the famous play Neel Darpan was written by. जो फेमस प्ले है फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर देख सकते हैं, the famous play Neel, Neel Darpan is written by. तो यहाँ पे आप देख सकते हो Sarat Chandra Bose, B K Chatterjee, N K Thapar और डी पार्ट इसका सही आंसर दीन बंधु मित्रा ने लिखा था famous play Neel Darpan. Who was the founder editor of the Amrita Bazar Patrika? Who was the founder? जी इसका जो सही आंसर है वो है घोष आनंद बोस। यहाँ पे हम देख सकते हैं एक सी पार्ट इसका जो सही आंसर है वह शिशिर कुमार घोष, सिस, शिशिर कुमार घोष इसका जो सही आंसर है, जो इसके जो है वो अमृता बाजार के जो है फाउंडर एडिटर थे। D part question number 47, who which of the following factors caused the greatest racial difference in India before the foundation of Indian National Congress? Indian National Congress बनने से पहले कौन सी एक कंट्रोवर्सी यहाँ पे चल रही थी, आपको यहाँ पे बताना मैं चाहूँगा कि आर्म्स एक्ट है पहला, सेकंड है B part vernacular press act, C part है एल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी और डी पार्ट है Indian the Indian reforms act. तो इसका जो सही आंसर है वो है एल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी। तो ये लॉर्ड रिपन के दौरान हुई थी, ये लॉर्ड रिपन का दौर है 1880 से लेके 1884 तक। उससे पहले जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड लिटन। 1876 से लेके 1880 तक का दौर जो है वो लॉर्ड लिटन का है और 1880 से लेके 1884 तक जो है वो एल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी जिसके दौरान हुई थी उसका नाम था Lord Ripon. Forty eighth question, who founded a national gymnasium in the later half of the 19th century? जी हाँ, who founded a national gymnasium uh, in the later half of the 19th century? तो इसका जो सही आंसर है वो है बी पार्ट नाबा गोपाल मित्रा। इसका जो सही आंसर है वो है Naba Gopal Mitra. Forty ninth question, the author of Poverty and Un-British Rule in India was, the author of Poverty and Un-British Rule in India was वो none other than Dadabhai Nehru, Nehru ji ने ये बुक लिखी थी, Poverty and Un-British Rule in India. Question number fifteenth आपके सामने आ रहा है। जी हाँ, during the British rule the only British king to visit India and hold his magnificent darbar was, तो नन अदर देन वो थे जॉर्ज फिफ्थ। यानी during the British rule the only British king to visit India and hold his magnificent darbar वो थे जॉर्ज फिफ्थ। ये था आज का पार्ट फर्स्ट। पार्ट सेकंड लेके हम आएंगे जल्दी ही, और आप इनको तब तक देख लीजिएगा अच्छी तरह से, और आपकी प्रिपरेशन जो है वो आप खुद जो है वो उसकी रफ्तार आ सकती है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और थैंक यू.